Hello dear students, welcome my YouTube channel skill classes में। आज हम आपको पढ़ा रहे हैं class 8th की मैथ एक्सरसाइज 6.1 और क्वेश्चन नंबर है वन डी। प्रीवियस वीडियो में question number one A B C तक हम कंप्लीट करवा चुके हैं। अगर अभी तक आप वीडियो नहीं पढ़ पाए हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी जहां से सभी वीडियो पढ़ सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन डी हमसे क्या कह रहे हैं, three upon two x plus two equal to minus four. ये देखिए चैप्टर है linear equation in one variable questions के रिलेटेड। तो यहाँ पर देखिए इक्वेशन रिलेटेड क्वेश्चन दिए गए, आपको इसमें सोल्यूशन करना है और एक्स की वैल्यू दी जाए या कभी वाई हो, जेड हो या ए बी सी वैल्यू दी जाए, उनकी वैल्यू आपको फाइंड आउट करके बतानी है। कैसे सोल्यूशन करेंगे तो सोल्यूशन पे आप जरूर ध्यान दीजिए। देखें यहाँ पर देखिए वैल्यू क्वेश्चन दिया गया है three upon two x, three upon two x plus two equal to minus four. तो जो एक्स की वैल्यू होगी उसे आप नोट कर लें, यानी थ्री अपॉन टू एक्स नहीं, उसको एक एल एच एस साइड आप उसको रख लीजिए, बाकी जो नंबर की वैल्यू उसे आप ट्रांसफर करके सेकंड साइड हम भेज देंगे। तो देखिए इसे माइनस फोर लिखा हो, लिखा रहने दीजिए। ये प्लस टू ओनली दिया गया, प्लस टू दिया गया है, तो कैसे सोल्यूशन करेंगे, इसको आप ट्रांसफर कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, प्लस टू हो जाएगा माइनस टू, तो इसे हम एक तरफ ट्रांसफर कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए ध्यान दीजिए कैसे नोट करेंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे three upon two x equal to ये माइनस फोर ये माइनस टू, यानी ध्यान रखिएगा जब भी माइनस माइनस की दोनों वैल्यू दी जाए तो दोनों आपकी वैल्यू प्लस हो जाएंगी और साइन किसका लगाएंगे, माइनस पे, तो माइनस फोर और माइनस टू को प्लस करेंगे तो वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस सिक्स। ठीक, चलिए नेक्स्ट स्टेप पे ध्यान देते हैं कैसे सोल्यूशन करके करेंगे। यहाँ पर देखिए वैल्यू दी गई x equal three upon two x, तो थ्री अपॉन टू क्या है, एक तरह मल्टीप्लिकेशन नंबर पे दिए, क्योंकि यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन साइन हिडन होते हैं तो मल्टीप्लिकेशन नंबर आपको दिए गए। इसको आप इधर भेजेंगे तो ये क्या हो जाएगा, डिवाइड के फॉर्म में हो जाएगा। तो क्या लिखेंगे, x equal to minus six और डिवाइडेशन पर ध्यान रखिएगा, डिवाइडेशन साइन लगा लेंगे और थ्री अपॉन टू हम यहाँ पर लिख सकते हैं क्योंकि हमें इसी नंबर से डिवाइड करना है। फ्रैक्शन पे दिया गया इसलिए आप ऐसे लिख सकते हैं, अगर ओनली वन नंबर दिया जाता तो इसी के नीचे लिखकर हम डिवाइड कर सकते थे। ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा फ्रैक्शन की फॉर्म है इसलिए हमने ऐसे नोट कर लिया हुआ है। अब यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप पे ध्यान दीजिए, x equal to minus six dividation, जब भी हम फ्रैक्शन हो जाते हैं तो इसके नीचे आप वन मान लीजिए, तो देखिए एक तरह से ये हो गया फ्रैक्शन डिवाइडेशन क्वेश्चन। अब हम कैसे सोल्यूशन करेंगे इस पर ध्यान दीजिए। माइनस सिक्स अपॉन वन लिख लेंगे, डिवाइडेशन साइन को मल्टीप्लिकेशन साइन में चेंज कर देते हैं। ये डिवाइडेशन फ्रैक्शन का रूल है, तो रूल के अकॉर्डिंग हम चल रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए डिवाइडेशन साइन को मल्टीप्लिकेशन साइन में लिख लेंगे। थ्री अपॉन टू को क्या लिख सकते हैं, टू अपॉन थ्री, यानी थ्री अपॉन टू का एक तरह रेसिप्रोकल कर देते हैं। जस्ट ऊपर नीचे नंबर को लिखने को हम रेसिप्रोकल करते हैं, यानी न्यूमरेटर की वैल्यू को डिनोमिनेटर में लिख लेते हैं और डिनोमिनेटर की वैल्यू को न्यूमरेटर में लिख लेते हैं, इसी को हम रेसिप्रोकल भी कहते हैं। चलिए नेक्स्ट स्टेप पे ध्यान देते हैं, एक्स इक्वल टू क्या सोल्यूशन करेंगे। अब देखिए ये हो गया मल्टीप्लिकेशन फ्रैक्शन। जब मल्टीप्लिकेशन फ्रैक्शन हो जाते हैं तो न्यूमरेटर न्यूमरेटर मल्टीप्लाई होता है, यानी माइनस सिक्स और मल्टीप्लाई टू करेंगे तो सिक्स टू जा ट्वेल्व हो जाएगा, minus twelve upon three one जा थ्री।
ठीक, अब इसको कट कर देंगे, थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो वैल्यू क्या मिल गई, x equal to minus four. तो यहाँ पर हम सोल्यूशन यहाँ पर लिख सकते हैं। तो x की वैल्यू क्या मिल गई है, यहाँ पर ध्यान दीजिए सिर्फ माइनस का साइन है और फोर है, यानी माइनस फोर, ये हुई that is a right answer. I hope ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो गए होंगे, बिल्कुल इजीली थे। बस आपको ध्यान ये रखना है कि थ्री अपॉइंट टू एक्स के जो भी वैल्यू हमें दी जाए वो एक्स को एक, सा, एक साइड लिख लेना है और एल एच एस साइड, और बाकी जो भी नंबर आपको दिए जाए वो आर एच एस साइड हम यहाँ पर लिख लेंगे। सोल्यूशन करेंगे, माइनस सिक्स हो जाएगा, ये मल्टीप्लीकेशन के फॉर्म में दिया, इसको डिवाइडेशन के फॉर्म में लिख लेंगे। ये हो गया डिवाइडेशन फ्रैक्शन, उसको हम सोल्यूशन कर लेंगे। इसके बाद सोल्यूशन करने के बाद that is a right answer. तो I hope ये क्वेश्चन नंबर वन डी आपको क्लियर हो गए होंगे, कोई डाउट्स भी नहीं होंगे और बिल्कुल इजिली थे, बड़े ध्यान से आप समझिए। चलिए इसमें एक क्वेश्चन सिर्फ रह गया, क्वेश्चन नंबर ई यानी वन ई क्वेश्चन रह गया, तो इसे भी हम आपको क्लियर करवा देना इसी वीडियो में, इसलिए पूरा वीडियो देखिए जिससे सभी क्वेश्चन आपके क्लियर हो जाए और कोई भी डाउट्स भी आपको ना हो, कोई प्रॉब्लम क्वारीज हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख भी सकते हैं। उसको फिर एक अलग वीडियो हम आज क्वेश्चन करके उसके आंसर्स आपको बता देंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए वन ई क्वेश्चन दिया गया, तो वन ई क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, तो वन ई क्वेश्चन पर ध्यान देते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ six x upon seven minus three upon five equal to two upon seven. तो देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन आपको दिए गए हैं। अब हम सोल्यूशन कैसे कर रहे हैं, तो सोल्यूशन पे ध्यान दीजिए। अभी मैंने कहा भी है कि जो देखिए जो आपके क्वेश्चन दिए भी गए हैं उनको हम कैसे नोट करेंगे, x के फॉर्म में नोट करना है, यानी आपको x की वैल्यू एक तरफ लिखनी होगी, बाकी जो भी नंबर दिए जाए उनको हम एक सेकंड साइड लिख सकते हैं। कैसे लिखेंगे, सिक्स एक्स अपॉन सेवन, और देखिए यहाँ माइनस थ्री अपॉन फाइव है, इसको आप ट्रांसफर कर दीजिए, यानी एल एच एस से आर एच एस की ओर भेज देंगे तो ये क्या हो जाएगा, प्लस पे, तो इक्वल टू क्या लिख लेंगे, टू अपॉन सेवन, और ये हो जाएगा प्लस थ्री अपॉन फाइव, क्योंकि टू अपॉन सेवन तो पहले से था तो उसे आप रहने दीजिए, और माइनस थ्री अपॉन फाइव है तो उसको ट्रांसफर किए ले रहा तो ये क्या हो गया, प्लस का थ्री अपॉन फाइव। ठीक, चलिए नेक्स्ट स्टेप पे ध्यान देते हैं। Six x upon seven equal to, अब देखिए ये हो गया एक तरह से एडिशन फ्रैक्शन। एडिशन फ्रैक्शन में क्या करते हैं, जो सेवन और फाइव का एलसीएम होता है, सेवन फाइव का एलसीएम ले लीजिए, तो सेवन फाइव का एलसीएम क्या होगा, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव लिख लीजिए, या मल्टीप्लीकेशन करके लिख सकते हैं आप, सेवन फाइव थर्टी फाइव लिख लीजिए डायरेक्ट, और सेवन का डिवाइडेशन थर्टी फाइव में करेंगे तो सेवन का पहले डिवाइडेशन करेंगे थर्टी फाइव में, सेवन फाइव थर्टी फाइव और फाइव टू जा टेन, प्लस फाइव का डिवाइडेशन थर्टी फाइव में करेंगे, फाइव सेवन थर्टी फाइव, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। ठीक, चलिए नेक्स्ट स्टेप पे ध्यान देते हैं। यहाँ पे सिक्स एक्स अपॉन सेवन उसी तरह लिखा रहने दीजिए, इक्वल टू ये ट्वेंटी वन और टेन प्लस करेंगे तो क्या हो जाएगा, thirty one upon thirty five. ठीक, चलिए इतना तो हमारा क्लियर हो गया, कोई प्रॉब्लम्स भी यहाँ पर नहीं है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए ये हो गया एक तरह फ्रैक्शन फ्रैक्शन। अब हम इसका सोल्यूशन भी बड़े आराम से कर सकते हैं।
इक्वल टू में दिए गए हैं तो आप इसका क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करके भी कर सकते हैं, यानी थर्टी फाइव का मल्टीप्लीकेशन सिक्स एक्स में कर लेंगे तो ऐसे भी करके सोल्यूशन कर सकते हैं, बिल्कुल इजीली है। और सेवन का मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी वन में, ध्यान रखिएगा थर्टी फाइव का मल्टीप्लीकेशन सिक्स एक्स में करेंगे तो यहाँ पर लिख सकते हैं एल एच एस साइड, और सेवन का मल्टीप्लाई थर्टी वन में करेंगे तो ये लिखेंगे हम लोग आर एच एस साइड। ठीक, इतना तो प्रॉब्लम्स आपको नहीं होगी। ये मल्टीप्लीकेशन में नंबर दिए गए, इसको किस तरह से भेज देंगे, डिवाइडेशन के फॉर्म में, तो इसे आप डिवाइडेशन के फॉर्म में भी भेज सकते हैं। ठीक है, चलिए यहाँ पर ध्यान देते हैं, थोड़ा सा स्मॉल करके लिख लेते हैं। सिक्स एक्स इक्वल टू क्या लिखेंगे, seven multiple thirty one upon ये हो जाएगा थर्टी फाइव, क्योंकि ये मल्टीप्लीकेशन थर्टी फाइव लिखा हुआ है, इसको भेजेंगे तो क्या हो जाएगा, डिवाइडेशन के फॉर्म में लिख लेंगे। ठीक, अब देखिए कट भी हो रहा है तो कट भी कर, कर ले रहे हैं, सेवन वन जा सेवन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, तो क्या लिख लेंगे, six x equal to thirty one one जा थर्टी वन और ये फाइव रहेगा, ये फाइव रहने दीजिए। ठीक है, ये मल्टीप्लीकेशन के फॉर्म में, इसको किधर भेजेंगे, डिवाइडेशन के फॉर्म में, डिवाइडेशन कर लीजिए। तो यहाँ पे क्या लिखें, x equal to thirty one upon five, और ये देखिए मल्टीप्लीकेशन, इसको भेजेंगे तो ये क्या हो जाएगा, डिवाइडेशन के इसको, इसको डिवाइड किए दे रहे हैं। और ये जब डिवाइड करते हैं ना तो सबसे नीचे वाली का नंबर मल्टीप्लीकेशन सबसे जस्ट ऊपर वाले में कर देते हैं। तो देखिए सिक्स का मल्टीप्लाई करेंगे फाइव में तो सिक्स फाइव में क्या हो जाएगा, थर्टी फाइव, तो एक्स इक्वल टू आएगा thirty one upon thirty, that is a right answer. ठीक है, यहाँ पे थोड़ा स्पेस कम हो गया, मैं आपको समझा रहा हूँ, इसलिए ध्यान रखिएगा कि वैल्यू आपको जैसी दिया है, थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन है, इसलिए बहुत ध्यान रखिए। देखिए जो नंबर एक्स की वैल्यू थी उसको हमने एक तरफ लिख लिया हुआ है, बाकी जो नंबर्स थे उसको हम ट्रांसफर कर दिए, सोल्यूशन कर लेंगे तो वैल्यू आ जाएगी आपकी, यहाँ पर ध्यान रखिए six x equal to thirty one upon thirty five. यहाँ पर हम जब फ्रैक्शन फ्रैक्शन नंबर हो तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर सकते हैं, तो थर्टी फाइव का मल्टीप्लाई सिक्स एक्स में कर लेंगे और सेवन का मल्टीप्लाई कर लेंगे थर्टी वन में। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन थर्टी फाइव लिखा हुआ, इसको हम भेजेंगे तो डिवाइडेशन के फॉर्म में आ जाएगा। जब डिवाइडेशन में आए तो कट भी हो रहा है तो कट भी कर लेंगे, seven one seven, seven five thirty five. अब वैल्यू मिल गई थर्टी वन अपॉन फाइव, तो यहाँ पे देखिए सिक्स एक्स मल्टीप्लीकेशन में लिखा हुआ तो सिक्स को भी भेज दी तो डिवाइडेशन के फॉर्म में हो गया, और सिक्स का मल्टीप्लाई फाइव में कर देंगे थ्री फाइव थर्टी फाइव, तो x equal to thirty one upon thirty, that is a right answer. तो आई होप ये क्वेश्चंस आपको क्लियर हो गए होंगे और कोई डाउट्स भी नहीं होंगे, बड़े इजीली थे, बस थोड़ा सा ई क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट है, जिस पे जरूर ध्यान दीजिएगा। I hope question number one ये क्लियर हो गए हो, वीडियो पसंद आए हो, क्वेश्चन समझ में आए तो लाइक जरूर करिए, चैनल पर नए हो अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, और आपके जो भी क्लास एट के फ्रेंड हो उनको मेरे वीडियो शेयर भी करते चलिए, जिससे सभी बच्चे अच्छे से ज्यादा से ज्यादा पढ़ सकें। चलिए मिलते हैं next question, question number two पे नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट पार्ट में। Thanks for watching this video.